भैया मेरी आदत है, मैं चीज़ों को डिले करता रहता हूँ, अवॉइड करता रहता हूँ, प्रोक्रेस्टिनेट करता रहता हूँ, अभी कुछ नहीं कर पाता, हमेशा लेट हो जाता हूँ। मैं चीज़ों को शुरुआत करने की आदत कैसे डालूं? समय से पहले चीज़ों को करने की आदत कैसे डालूं? ठीक है, मैं आपको कुछ पॉइंट्स दूंगा, ध्यान से सुनना, अपनाना, देखना कैसे आप एक्साइटेड हो जाओगे चीज़ों को करने के लिए, टाइम से पहले करने के लिए, और बहुत आगे बढ़ जाओगे जीवन में। कोई भी आपका गोल है, आपका कर्म है, आपका काम है जो आपको करना है, जिम्मेदारी जो आपको निभानी है, उसको थोड़ा सा एग्जैजरेट कर दो, उसकी इंपॉर्टेंस को, उसकी वैल्यू को, उसकी कीमत को और बढ़ा दो जितनी वो है। बार बार खुद को एहसास दिलाओ मुझे ये काम जरूर करना है, ये काम बहुत जरूरी है, बहुत कीमती है, इसको करे बिना मेरा जीवन अधूरा है। इस क्षण में मेरे जीवन में सबसे जरूरी काम यही है, इसके बिना मेरा जीवन बेकार हो जाएगा, चाहे वो काम कितना ही छोटा हो, बैंक ही क्यों ना जाना हो। खुद को एहसास दिलाओ इस क्षण में सबसे जरूरी काम यही है, इसके बिना मेरा जीवन बेकार है, मैं फेलियर हूं। खुद को एहसास दिलाओ कि कोई काम है, इससे मेरा पूरा भविष्य अफेक्ट हो रहा है। काम जरूर लग रहा होगा छोटा है, पर पूरे भविष्य पर ओवरऑल इंपैक्ट आएगा, मेरी सोच पर इंपैक्ट आएगा, माइंडसेट पर इंपैक्ट आएगा। खुद से बोलो अगर आज मैं ये नहीं कर पाया तो पूरे भविष्य बड़े से बड़ा काम भी नहीं कर पाऊंगा। दोस्तों इमोशंस बिल्ड करो, अपने भाव पैदा करो उसकी तरफ, इमोशनल हो जाओ उस काम को लेकर, अहम को पैदा करो, अहम को आगे लेके आओ। वैसे आप छोटी छोटी बातों पर अपने अहम को, अहंकार को आगे ले आते हो ना, इस काम के लिए लेकर आओ ना कि इस काम को करना है वरना मैं एक फेलियर होऊंगा, पहले ही करूंगा, बिल्कुल करूंगा। ये एक बहुत ही बढ़िया टेक्निक है, नाउ और नेवर, अभी या कभी नहीं। खुद से बोल दो अगर ये काम मैंने अभी नहीं किया तो मैं करूंगा ही नहीं, फिर चाहे जो हो, फेलियर आए, परेशानी आए, जलालत सहनी पड़े, जो सहना पड़े, फिर मैं करूंगा नहीं। इस समय ये काम नहीं किया तो ये काम मैं नहीं करूंगा। कमिटमेंट कर लो खुद से, त्याग दो ना उसे। जिस काम को करने का आपका अभी मन नहीं कर रहा, वो इतना जरूरी नहीं है, आप हिल ही नहीं पा रहे उसको करने के लिए, ठीक है भाड़ में जाओ, करूंगा नहीं, खुद से बोल दो, फेल हो जाऊंगा, सालों साल दुख सह लूंगा, जो सहना सह लूंगा, करूंगा नहीं। फिर अपने आप मना के बोलेगा कर ले बेटा, अभी कर ले, मेहरबानी कर दे, अभी कर ले इसको। एक दो बार करो ना अपने साथ ऐसा, करना ही मत वो काम, भोगो उसके दुख। जब आपको कोई काम करना है, कोई प्रोजेक्ट लेकर बैठे हो, पढ़ाई लेकर बैठे हो, कुछ भी करना है, आपके आसपास किसी और काम के विषय नहीं होने चाहिए। सामने सिर्फ वही काम, उसके विषय, उसके रिलेटेड चीजें, उसके रिलेटेड बातें होनी चाहिए। जैसा मैं कहता हूं, जब आप पढ़ाई करने बैठे हो, आपकी टेबल पर सिर्फ एक किताब जिसको आपको अभी पढ़ना है उसका वो चैप्टर होना चाहिए, एक पेन होना चाहिए, पेंसिल होनी चाहिए, और कुछ भी मत रहो, कोई और नोटबुक, कोई और किताब, कोई और स्टेशनरी, कोई फोन, कॉफी पड़ी है, पानी पड़ा है, खाना पड़ा है, कुछ नहीं, बिल्कुल साफ टेबल, वही चीज होनी चाहिए सामने। या तो ये काम करूंगा या कुछ भी नहीं करूंगा, चुपचाप बैठ जाऊंगा, बस घूरता रहूंगा। दो ऑप्शन है, या वो काम करना या कुछ भी नहीं करना, उसको देखते हुए बस बैठे रहना। या तो आप शुरुआत करोगे या इस पूरी दुनिया से दूर वहीं पर बैठे रहोगे, सोओगे भी नहीं, बस देखते रहोगे। अपने आप से वादा कर लो कि जब तक ये काम नहीं पूरा हो जाता और कोई डिजायर और कोई इच्छा पूरी नहीं होगी और कोई जरूरत पूरी नहीं होगी, बस बैठा रहूंगा बिना कुछ करे। तैयार हो जाओ उस काम के लिए। तैयार होना मुश्किल नहीं होता, काम करना मुश्किल होता है। ज्यादातर लोग तैयारी तो बहुत आसानी से, बहुत खुशी से कर लेते हैं। जैसे आपको एक आदत बनानी है, सुबह वॉकिंग पे जरूर जाना है, तो वॉकिंग पे जाने का प्रेशर मतलब सुबह सिर्फ उठकर बिस्तर से खड़े हो जाना और तैयार हो जाना, जूते पहनने हैं, ट्रैक सूट पहन लेना है, बस। मत जाओ, फिर दोबारा सो जाओ। इतना कर सकते हो? चार दिन करोगे ना, पांचवें दिन मन करेगा नहीं यार जब तैयार ही हो गया तो वॉकिंग पे ही चले जाता हूं। और प्रेशर लोगे कि तैयार होके वॉकिंग पे जाना है तो दोबारा रजाई में घुस जाओगे। छोटे छोटे काम करो जो एसोसिएटेड है, जो उस काम को शुरुआत करने में मदद करेंगे और अपने आप शुरुआत हो जाएगी दोस्तों, क्योंकि उसकी वजह से आपका समय, आपकी रिसोर्सेज इन्वेस्ट हो जाती है उस काम में। फिर आप पीछे हटने से डरते हो, फिर आप ये सोचते हो जब इतना कर ही लिया है तो शुरुआत कर ही देता हूं ना, ज्यादा से ज्यादा फेल ही हो जाऊंगा, शुरुआत तो कर लेता हूं जब इतने अरेंजमेंट्स कर ही लिए। और जब एक इंसान शुरुआत कर लेता है ना तो काम को खत्म भी कर ही लेता है। अपने आप से ये बात बार बार बोलो, स्टार्ट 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 स्टार्ट। जब भी आपका दिमाग घूम रहा हो ना, सोचे आ रही हो, विचार आ रहे हो, नहीं करना, ये होगा वो होगा वो हो जाएगा, तब कर लूंगा, बाद में कर लूंगा, खुद से सिर्फ एक बात चिक चिक कर बोलो, शुरुआत कर, शुरुआत कर, शुरुआत कर, शुरुआत कर, स्टार्ट स्टार्ट स्टार्ट। मजबूर कर दो खुद को शुरुआत करने में। आपका दिन उस काम के बिना कंप्लीट नहीं होगा, कंप्लीट फेलियर होगा, बेकार होगा। और एक दिन बेकार मतलब एक जीवन बेकार, क्योंकि दिनों को मिलाकर ही आपका जीवन बनता है। छोटे छोटे काम जो आप हर दिन करते हो वो आगे जाके बहुत बड़े बन जाते हैं। तो सुबह उठते ही एहसास करो, आज के दिन में ये काम मुझे इतने समय जरूर करना ही करना है, तभी मेरा दिन सक्सेसफुल होगा, कंप्लीट होगा। और अगर वो काम आप कर लेते हो, अपनी पीठ थपथपाओ, शाम को खुश हो जाओ, मुक्त हो जाओ, मैंने ये काम कर लिया, मुझे और कुछ नहीं करना, मैं फ्री हूं, मैं सक्सेसफुल हूं, मैं सफल हूं। वो नहीं करा तो सो मत जाना, दुखी होते रहना कि मैंने आज का दिन बर्बाद किया तो पूरा जीवन भी ऐसे ही बर्बाद करूंगा, कल कुछ सुधरने नहीं वाला, शायद अकल आ जाए, रात को बैठ के कुछ काम कर लो। दोस्तों, बड़े से बड़े सपने पूरे होते हैं उन लोगों के जो हर दिन थोड़ा समय उस काम को देते हैं, जो एक इंसान आसानी से दे सकता है बड़े-बड़े कामों को। जब भी आपने किसी काम की शुरुआत कर ली, वक्त से पहले कर ली, थोड़ा सा कर लिया, दस परसेंट पांच परसेंट कर लिया, खुद की पीठ थपथपाओ और बोलो कि सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि मैंने शुरुआत कर ली समय से पहले, मैं कामयाब इंसान हूं, मैं समझदार इंसान हूं, मेरा माइंडसेट बेहतरीन है, मैं आगे बढ़ने वाला हूं, प्रोग्रेस करने वाला हूं। छोटे-छोटे कार्यों में जो आसान है उनमें प्रैक्टिस करो समय से पहले करने का, और धीरे-धीरे अपने हैबिट को, आदत को डेवलप करो दोस्तों। Thank you and all the best.